नमस्कार, आज हमारे सामने जो गेस्ट होने किसी इंट्रोडक्शन की जरूत नहीं है उन्हें ना सिर्फ आप और हम जानते हैं, बलकि सारी दुनिया उनसे परिच्चत है नमस्ते सर, हर बार चुनाओं में आने वाले मुख्यमंत्री हमारी समस्याओं को हल करेंगे ये सोच के जनता अपना वोट डालती है लेकिन हर बार उसे निराशा होती, उसके साथ धोका होता है आपके राज में भी ऐसे ही हो रहा है क्यों सा? लगता है तुम अपने स्टूडियो से बाहर ही नहीं निकलते हो आज महराश्टर के हर घर में कलर टीवी और हर गाओं में डिशेंटना है कोने कोने में स्टीडी और आईस्टी के बूत लगे हुए है इंटरनेट है हर आदमी के पास अपनी अपनी गाड़ी है आज हर आदमी पाओं में जूता पहनता है हाथ में घड़ी लगाता है, S.L. वर्ड जाता है, मैकडोनल्ड में खाना खाता है लोगों का स्टेंडर ओफ लिविंग इतना उचा हो गया है और मैं दावे से कह सकता हूँ कि पिछले पंदरा सालों में एक भी आदमी भुक मरी से नहीं मरा कोई किसान मैकडोनल्ड का बगर तो क्या दोवक की रोटी नहीं खा पाता कोई मजदूर कार में नहीं गूमता बलकि कड़ी धूप में पत्थरों पर अपनी एडिया रगड़ता है अमीर और अमीर होता जा रहा और घरीब सड़क पर आ गया है दुनिया का सबसे बड़ा स्लम हमारे शेर में है सर लोग आज भी ट्रेनों और बसों में जानवरों की तरह धक्के खाते है राशन की दुकानों पर घंटो लाइन में खड़े रहते हैं बच्चे अभी भी सिंग्लल पर भीक मांगते है उंगली उठाने वाले उंगली उठाते ही रहेंगे तुम्हें मालूम है मेरे सीएम बनने के बाद स्टेट में पढ़े लिखों की संख्या 64.8% हो गई है केरला और मिजुरा में 90% है इंडस्ट्री के मौमले में महाराष्ट नंबर वन है क्राइम में भी नंबर वन है अब सिर्फ 35.8% लोग गरीबी की देखा के नीचे है पंजाब में 11.7% उसके नीचे है और आज भी आगाओं में एक आम आदमी के अवरेज इंकम सिर्फ 3 रुपया परती देना है मिस्टर शिवाजी राओ पहले अपने आँकड़े साफ करो और फिर बात करो सर यह वर्ल्ड इकनामिक फॉर्म रिपोर्ट यह IMF रिपोर्ट यह Human Rights Commission एमिनिस्टर इंटरनेशन और यह World Bank रिपोर्ट World Bank का कहना है सर जो कर्ज उन्होंने आपकी सरकार को दिया था वो पब्लिक तक पहुचा ही नहीं उसे आपके मिनिस्टर्स खा गए इसलिए उन्हें अपना अगला इंस्टॉल्मेंट कैंसल कर दिया तुम्हें पता नहीं है बेटे वर्ल्ड बेंक ने ऐसी शर्ते रखी थी कि सारी स्केट गिरवी हो जाती क्या शर्तें थी सर ज़रा खुल के बताएंगे वो तुम्हें बताने की ज़रूरत नहीं है मैं जन्ता को बता दूँगा जन्ता आपको देख रही है सुन रही है यहां बताईए वर्ल्ड बैंक ने इंस्टॉल्मेंट कैंसल क्यों की वो ऐसे नहीं बता सकता पूरा पुलिंदा है हजार पन्नों का अनेक्सचर ए, बी, सी, जी करके अठारा सेक्षन है सेक्टेरियट में मिलता है पंद्रा रुपे खर्च करके लिया और सबको सुनाओ अगला सवाल सर पॉलिटिक्स में आने से पहले आपका फैमिली बैग्राउंड क्या था? हमारा परिवार बहुत गरीब था हम लोग खेती बारी करते थे अभी आपकी तन्खवा कितनी है? क्या? सेलरी, तन्खवा सब काट कर कोई यह 18,000 रुपे होगी यानि एक साल में 2,16,000 यानि आज तक कि आपकी कमाई 20-25 लाग रुपे से ज़्यादा नहीं हो सरी फिर भी आपके पास 500 गरोड रुपे की प्रॉपेटी है वो कहां से आई सर? अरे बाब रे, ये तो दोती खोल रहा है सब बगवास है तो मैं जानना है मेरी प्रॉपेटी के बारे में तो जाओ कोर्ट में केस करो वहाँ कर बताऊंगा कि मेरे पास क्या है केस? वैसी कोर्ट में 14,000,000 केसे से जो 15 साल से चल रहे है हर्शद में तेका केस अभी तक चल रहा है बाम बलास वाले बाहिजद बरी हो गए एक औरत करेप केस चब उसका नंबर आया तो उसे मरेवे पांच साल हो चुके थे और आप कहते हैं केस करो यह याद है सर हाँ देखा है कही यह आपका इलेक्शन मैनेफेस्ट हो है हाँ याद आया मैने ही तो चपवाया था हम जाती और अपराद रही समाज की स्तापना करें समाज में कानून और विवस्ता लाएंगे और ते फिर से सडकों पर खुले आम चल सकेंगी घर घर में बिजली पानी राशन होगा पूरी शिक्षा मिलेगी महँगाई जाएगी खुशाली आएगी वो खुशाली आएगी कि बजाए जाएगी चप गया था मैंने उसे ठीक करवाया था मुझे याद है ये सब हुआ है क्यों? नहीं हुआ है आप कहते हैं कि कानून और विवस्ता लाएंगे लेकिन उस कानून की धजिया उड़ाने वाले ही आप है जाती बात को बड़ावाद देने वाले भी आप है ऐसी बातें करके तुम मुझे भरकाना चाहते हो क्या? मैं आपको भरकाना नहीं चाहता मैं सिर्फ चाहता हूँ कि लोगों को बता चले कि सच्चा ही क्या है, यह देखिए और पूरे राज्य में चक्का जाम करवा दीजिए तुम मेरे पर गाड़ी चलाओगे, तो क्या हमारे साथ माने हाथ ने तरने जागे मेरी चिता के साथ सारा बाराण चलेगो एक बस ड्रैवर ने बस रोकर पूरे शेहर में चक्का जाम करवा दिया उससे पूछा तो कहता है कि रूलिंग पार्टी का आदिए दूसरा ड्रैवर जात के नाम से डलाने लगा कमिशनर और पुलीस भी कुछ करने ही पाए क्योंकि आपने उने कुछ करने ने दिया क्योंकि आप से आपकी कुर्सी नहीं चूट रही थी है ना क्या पकड़ा है इस इंटरव्यू को संसनी खेज बनाकर नाम कमाने के लिए बेबुनियादी बातें कर रहे हो तुम नो सर, सबूत है मेरे पास उन में से एक ड्रैवर मेरी पार्टी का है और दूसरा उन जातवालों का है जिन्होंने मुझे इलेक्शन में चिताया है और वो स्टूडेंट्स हैं जो इलेक्शन में हमारा काम करते हैं अगर इन मेंसे किसी को भी हाथ लगाया तो हमारा सपोर्ट चला जाएगा नो एरेस्ट, नो टियर गैस खुछ चलाते हैं तो चलाने दो पहले चलाएंगे, बाद में ठक जाएंगे, फिर भूल जाएंगे फुछ बसे जलती हैं तो जलने दो, दुकाने लटती हैं तो लटने दो मैं दो चार को पकड़ कर एक बैजिया अब बोरिये से, जनता से ज़्यादा आपको अपनी कुर्सी प्यारी है, ना? बोरिये सर, क्या हुआ? वाट सापनिग? नंगा करके नहला रहा अरे, बोलना, बुढ़े, बोल्टी की बंद हो गई? अरे, लेडाल, लेडाल, लेडाल कैमरा बंद कर क्या, कार टार होगा कसाई मंतरी, इसको बोलो, बंद करे अच्छा, तो इंट्रुव्यू खत्म ना, जैहिन इसक्यूज बी, सर, लाइफ टेलिकास चल रहा है, लोग देख रहे हैं लोगों को उनके सवालों को जवाब अभी तक नहीं मिला, बैठ चाहिए, प्लीज अच्छी डबिंग की है, मेरे जैसी आवाज वाले किसी से कुछ भी बलुआ कर, जन्ता को मेरे खिलाब भड़काने की साज़िश है इन सवालों के जवाब देना में जुरूरी नहीं समझता इसे खुद मैंने अपने कैमरे से शूट किया है, सर अपोजिशन वालों ने इसके लिए तुम्हें कितना पैसा खिलाया है अगर आप अपोजिशन में होते तो कितना पैसा खिलाते माइक पकड़कर सेडलाइट टेलिवीजन की आर्ड में तुम मुझसे कुछ भी बूचोगी और मैं उसका जवाब दूँगा क्यों? जानते हो कितना कुछ हिलता हूँ मैं जो सीम की कुरसी पर बैठता है न वो ही जानता है जब कभी कोई दंगा फसाद या कुछ ऐसा होता है तो जजबाती होकर जल्दबाजी में मैं एक तरफा फैसला नहीं करता मैं पहले फसाद की जड़ तक पहुंचता हूँ और फिर से सुल जाता हूँ तुम्हारी तरह हवा में सवाल नहीं पूछता और यही मैंने उस दिन किया उस दिन आपने कुछ भी नहीं किया सर जो समस्या असानी से हल हो सकती थी उसे आपने अपने फाइदे के लिए और बड़ा बनने दिया और आप यहां बैटकर खुद को जस्टिफाइ कर रहे हैं आग में हाल डालोगे जल जाओगे तुम समझ नहीं रहे हो डाल के देखो फिर पता चलेगा एक दिन सिर्फ एक दिन के लिए सीम बनके देखो बाते दाल का भावपता चल जाएगा सर ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है आप जो बोल रहे हैं वो बहस के लिए सुनने के लिए अच्छा है लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है बिलकुल प्रैक्टिकल है सम्विधान में इसके लिए भी प्रोविजन है एक छोटा सा ओर्डिनिंस पास करना पड़ेगा बस एक दिन 24 गेंटे कुछ भी नहीं है सर हम मजाग कर रहे हैं अरे मजाग तो तुम समझ रहे हो बस एक दिन मेरी कुरसी पर बैट कर देखो कितने अंगारों पर बैटता हूँ मैं कितने काटों का ताज है मेरे सर के उपर तब पता जलेगा कितने लोग एजुकेट हुए और कितने लोगों की गरीबी कम हुई तब तुम यहां बैटना और मैं तुम से सवाल पूछूँगा इसी प्रोग्राम में बोलो क्या बोलते हो यह सीम साब क्या कर रहे हैं वन दे मैच खेल रहे हैं सीम की कुरसी का जब से बिहार होकर आये हैं अंशंट बोलते रहते हैं नहीं सर वो आपका काम है मेरा नहीं बस हवा निकल गई तुम रिपोर्टर लोग बस खुत्ते की तरह भोगते हो गाड़ी के पीछे पीछे भागते हो जैसे ही गाड़ी रोग कर दर्वाजा खुला नहीं कि दुम दबा कर उल्टे पाउँ भाग जाते हो बोलो बनोगे सीम एक दिन के लिए लाइफ टेली कास्ट हो रहा है बच्चे सब लोग देख रहे हैं जवाब दो या इंटर्व्यू खत्म करें ठीक है सर अगर ऐसा हो सकता तो मैं तैयार हूँ एक दिन के लिए मैं आपकी कुर्शी पर बैट कर देखूँगा यह फस गया सीम इसे पालिटी की मिटिंग समझ के फस गया चलो अच्छा है एक दिन मुझे भी पढ़े लिखे सीम के साथ काम करने का मौका मिलेगा तो ठीक है जैहिन